Hello my friends, welcome to our channel mechanical jobs. दोस्तों देखो शानदार वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं फ्रेंड। दोस्तों आपको पता ही है टाटा का ही ब्रांड है Jaguar and Land Rover. So दोस्तों अपने घर की ही कंपनी है और यहाँ पर ज़रूर अप्लाई कर लेना। पूरा आपको डिटेल में यहाँ पर बताया जाएगा। पोस्ट जो है आपकी इंजीनियर की रहेंगी, अलग अलग वैकेंसीज है, क्वालिटी इंजीनियर भी है, डिज़ाइन इंजीनियर भी है। तो बल्क में आपको दोस्तों वैकेंसीज दिखा रहा हूँ। और दोस्तों ये जो आपकी सैलरी है यहाँ पर बहुत ज़्यादा यहाँ पर दी जाएगी, 40 लाख से और मैक्सिमम 50 लाख तक यहाँ पर आपको पैकेज रहेगा। पूरा डिटेल में यहाँ पर दिखाऊंगा दोस्तों। इससे पहले कहूँगा अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, जिससे कोई भी हमारी लेटेस्ट वीडियो आ रही है उसकी नोटिफिकेशन आपके पहुँच सके। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट कर लेते हैं, पूरा आपको डिटेल में जा रहे हैं कंपनी की वेबसाइट पर लेकर। सो, दोस्तों यहाँ पर आपने गूगल खोलना है और गूगल के अंदर लिख देना है Jaguar and Land Rover careers. So दोस्तों जैसे ही आप देखेंगे Jaguar and Land Rovers careers आ जाएगा, मतलब कंपनी की जो वेबसाइट है वो है W W dot Jaguar Land Rover careers dot com पे आपने क्लिक कर देना। सो दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो कंपनी की वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। ये देखिए दोस्तों कंपनी की वेबसाइट है। सो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे तो आपने यहाँ पर सर्च ऑल jobs पे क्लिक करना है। सो दोस्तों जैगुआर और लैंड रोवर का जो जो प्लांट है वो इंडिया के अंदर नहीं है कोई भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट। इसके जो प्लांट है दोस्तों वो uk के अंदर है, जिसको ग्रेट ब्रिटेन बोला जाता है, इंग्लैंड के अंदर प्लांट है। सो दोस्तों ये जो है टाटा की ही कंपनी है, टाटा ने ही खरीदा था फोर्ड से इसे तकरीबन 2007-8 में, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत से इंडियंस हमारे काम करते हैं और आप भी हमारे इंडिया से जो कैंडिडेट है यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, या फिर हमारे कोई भी इंडियन uk के अंदर रह रहा है तो वो वो भी अप्लाई कर सकता है। सो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग वैकेंसीज है, 332 वैकेंसीज है यहाँ पर। अब मैं आपको बता दूं यहाँ पर जो सैलरी लिखी होगी दोस्तों वो पाउंड के अंदर है। ये जो है यहाँ पर पाउंड का साइन है, तो पाउंड तकरीबन आप देख सकते हैं 90 से ऊपर ही चल रहा है, तकरीबन 100 तक भी ये पहुंच चुका है। तो सैलरी आप मल्टीप्लाई बाय 90 से भी कर लेना तो आपको यहाँ पर जो है पता चल जाएगा कितनी आपकी यहाँ पर सैलरी बनेगी। तो अलग अलग वैकेंसीज दिखा रहा हूँ, पूरा डिटेल में देख लेना। तो यहाँ पर आप किस तरह अप्लाई करेंगे वो भी आपको बता दूंगा। सो दोस्तों डोमेन डाटा प्रोडक्ट मैनेजर की वैकेंसी है, सप्लाई चेन मैनेजर की यहाँ पर वैकेंसी है, उसके बाद है सिस्टम डिज़ाइन इंजीनियर सॉफ्टवेयर की यहाँ पर वैकेंसी है, सीआई ग्रुप लीडर की वैकेंसी है, ठीक है। तो अलग अलग यहाँ पर जो वैकेंसीज लगी हैं। अब जो मैं आपको मेन दिखाऊंगा वो वैकेंसीज नेक्स्ट पेज पे ही होंगी दोस्तों। सेकंड पेज पे यहाँ पर चलेंगे तो यहाँ भी दोस्तों आप देखेंगे अलग अलग वैकेंसीज लगी हुई हैं यहाँ पर। Product owner, configuration manager, senior data engineer, material planner, ठीक है। तो मटेरियल प्लानर दोस्तों जो हो गया वो इन्वेंट्री डिपार्टमेंट को जिनको एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। ये जो जगह है Coventry Great Britain West Midland county पड़ती है, वहाँ के लिए वैकेंसी है, ठीक है। तो यहाँ पर जस्ट मैं आपको आइडिया दे देता हूँ कितना यहाँ पर एक्सपीरियंस दोस्तों मांगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर बियॉन्ड जो आपका यहाँ पर डिपार्टमेंट है वो परचेज डिपार्टमेंट के अंदर आएगा, मटेरियल प्लानर की यहाँ पर आपकी वैकेंसी रहेगी। तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ रहेंगी, आप देख सकते हैं यहाँ पर वीडियो को पोस्ट करके भी आप देख सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर ज़्यादा नहीं बोलूँगा, नहीं तो आपको एक एक बोलूँगा तो काफ़ी ये वीडियो लंबा हो जाएगा। मैंने और भी आपको यहाँ पर वैकेंसी दिखानी है। आपके पास दोस्तों अगर यहाँ पर देख सकते हैं प्रीवियस एक्सपीरियंस मटेरियल प्लानिंग या सप्लाईज का रिलेटेड जो है आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बारे में आपको दिया हुआ है knowledge of latest technology and processes with a view to driving best in class logistic solution, ठीक है। मिनिमम टू ईयर भी अगर आपके पास एक्सपीरियंस है इंडिया में या कहीं भी कंट्री में और भी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए आग, आगे चलेंगे, अब देखेंगे व्हीकल आर्किटेक्चर लीड इंजीनियर की वैकेंसी है। इसके बाद हम चलेंगे जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ डिज़ाइन इंजीनियर की, क्वालिटी इंजीनियर की अलग अलग जो वैकेंसीज रहेंगी। सो दोस्तों इसके बाद जो आएंगे हम यहाँ पर देखेंगे क्वालिटी इंजीनियर की वैकेंसी है गेडन ग्रेट ब्रिटेन के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड पाउंड्स ये आपका साल का पैकेज रहेगा, तकरीबन आपकी चालीस लाख से ऊपर सैलरी रहेगी। मैक्सिमम आपकी जो पैकेज रहेंगे यहाँ पर पचास लाख तक रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्वालिटी इंजीनियर को मैंने क्लिक कर दिया। अब जैसे क्वालिटी इंजीनियर वाले जिन्हों को क्वालिटी डिपार्टमेंट में एक्सपीरियंस है तो दोस्तों वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब इसका पोस्ट एंडिंग डेट मतलब आपने दो फरवरी से पहले पहले अप्लाई करना है। लीड क्वालिटी इंजीनियर की आपकी वैकेंसी रहेगी। तो यहाँ पर आपका क्या काम रहेगा, देखिए this role will work on leading all aspects related to vehicle structure quality problem resolution for in vehicle line activities, monitoring quality system through to design improvements and model year updates. So the aim will be to achieve targets in all areas. Ultimately your role जो आपका रहेगा delivery of quality targets for each vehicle line, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहेंगी जो कि पूरी प्रॉपरली आपकी क्वालिटी से रिलेटेड है। मैं एक एक नहीं पढ़ूंगा, आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। इस तरह की आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ रहेंगी। तो यहाँ पर अगर आपको क्वालिटी से रिलेटेड एक्सपीरियंस है, आपकी रेलिवेंट डिग्री होनी चाहिए, बी बीटेक आपने किया है, किसी भी कंट्री से किया है, अच्छी यूनिवर्सिटी कॉलेज से किया है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और उसके साथ ही आपको यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा है, ठीक है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस भी है दोस्तों, एक या दो साल का भी एक्सपीरियंस है किसी भी इंडस्ट्री में आपको जो है एक्सपीरियंस अगर ऑटोमोटिव में है तो बहुत अच्छा है, और आपके पास मिनिमम एक दो साल का एक्सपीरियंस है इन क्वालिटी डिपार्टमेंट, तो यहाँ पर दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई का बटन आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अप्लाई किया, वीडियो के एंड में मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह आप इसके लिए अप्लाई करेंगे, तो पूरा वीडियो आप देख लेना अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक करके किस तरह हम अप्लाई करेंगे। तो आगे दोस्तों जो वैकेंसी है वो देख सकते हैं, लीड डिज़ाइन इंजीनियर की वैकेंसी है, लीड फैसिलिटीज़ इंजीनियर की वैकेंसी है, ठीक है। तो डिज़ाइन इंजीनियर की भी यहाँ पर दोस्तों वैकेंसी लगी हुई है। उसके बाद चलेंगे lead facilities engineer Solihull Great Britain के लिए वैकेंसी है दोस्तों। उसके बाद चलेंगे हम दोस्तों नेक्स्ट पेज पे चलेंगे, थर्ड जो है हमने फोर्थ पेज पे जाना।
सो दोस्तों फोर्थ पेज पे जैसे आप आएंगे तो आगे आगे आप और भी वैकेंसीज देखेंगे। Lead engineer EMC laboratory operation की वैकेंसी है। फिर यहाँ पर आप देखेंगे क्वालिटी इंजीनियर ट्रेडिंग डिवीजन के लिए वैकेंसी है, हैम्सएल ग्रेट ब्रिटेन के लिए वैकेंसी है। फिर उसके बाद देखेंगे आप अलग-अलग जो वैकेंसीज आप और भी देख सकते हैं। प्रोसेस चार्ज असिस्टेंट की वैकेंसी है, प्रोडक्ट बिजनेस जो है एनालिस्ट की वैकेंसी है जगुआर के लिए, ठीक है। तो आगे चलेंगे, फिफ्थ पेज पे चलेंगे, ये सब लेटेस्ट वैकेंसीज है दोस्तों। उसके आप बाद देखेंगे दोस्तों आप test and development lead engineer की वैकेंसी है, कॉस्ट इंजीनियर की वैकेंसी है, मैकेनिकल फैब्रिकेटर की वैकेंसी है, ठीक है। तो इस तरह की आपकी आएंगी और इलेक्ट्रिकल वाले भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, लीड इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी है। अब जो मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे मैकेनिकल फैब्रिकेटर जो वैकेंसी है यहाँ पर, उसकी वैकेंसी को हम क्लिक कर दिया हमने, तो यहाँ पर इसकी वैकेंसी भी अभी ओपन हो रही है, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी पोस्ट जो एंडिंग डेट है अभी ये ओपन है, तो आप कभी भी इसको अप्लाई कर सकते हैं अभी। तो यहाँ पर जो चाहिए कंपनी को, the role is for mechanical fabricator for the Hailswood estate department, ठीक है। So working within the mechanical team for all non production related equipment and building services maintenance activities, इस तरह की आपकी जो है रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहेंगी। Installation of plant equipment, responding to plant equipment breakdown, compressed air system, heating and ventilation, hydraulics, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे एसेंशियल जो कंपनी ने यहाँ पर मांगा है, यहाँ पर एक्सपीरियंस आपको रिलेटेड होना चाहिए, इससे ही फैब्रिकेशन से रिलेटेड। अब दोस्तों कोई भी वैकेंसी आप उसको किस तरह अप्लाई करेंगे वो भी आप देख लीजिए। यहाँ पर अप्लाई नाउ पे आपने क्लिक करना, अप्लाई पे फिर क्लिक करना है, क्योंकि इसको अप्लाई करने का तरीका सबसे मेन रहेगा, क्योंकि आप आउट ऑफ कंट्री यहाँ पर वैकेंसी को अप्लाई कर रहे हो। तो यहाँ पर आप देखेंगे अगर आपने पहले कभी वैसे अप्लाई नहीं किया होगा, जिन्होंने कभी किया होगा वो डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं, बट हमारे यहाँ पर सभी न्यू यूज़र है, तो यहाँ पर आपको क्रिएट एन अकाउंट करना पड़ेगा, अपना ईमेल आईडी यहाँ पर जनरेट करना पड़ेगा। ईमेल आईडी अपना डालिए, यहाँ पर ईमेल आईडी आपका जो बना होगा उसको डालिए। यहाँ पर जो आप रिज्यूमे में यूज़ करते हैं अपना पासवर्ड यहाँ पर बनाइए, तो यहाँ पर अकाउंट बनाना पड़ेगा आपको। First name, last name, country of resident आ जाएगा, कंट्री कोड आपका इंडिया का रहेगा, फ़ोन नंबर आएगा, कंट्री ऑफ रेजिडेंट रहेगा, तो इसको टिक कर दीजिए। इस तरह प्राइवेसी स्टेटमेंट को पढ़ के अकाउंट को क्रिएट करना है। सो दोस्तों उसके बाद प्लीज़ साइन इन पे आपने जाना, प्लीज़ साइन इन पे जाके आपने यहाँ पर अपने जो है ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद आपने पूरी अपनी डिटेल्स डालनी जो जो यहाँ पर आपको मांगा जाएगा, आपकी एजुकेशन होगी, आपकी क्वालिफिकेशन का बैकग्राउंड। सबसे मेन बात जो यहाँ पर आएगी वो ये आएगी, क्या आपको uk के अंदर राइट है काम करने का, ठीक है। सो दोस्तों वहाँ पर आपने नो कर देना है, क्योंकि राइट सिर्फ उन्हीं को होता है जो वहाँ पर या तो सिटीजन होते हैं या फिर परमानेंट रेडियंस होता है उनके पास, या फिर उनके पास किसी भी तरह का वर्क परमिट होता है, या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन वर्क परमिट होता है जो वहाँ पर स्टडी के बाद मिलता है, ठीक है। तो इस तरह के जो कैंडिडेट्स देख रहे हैं वो तो इन जो वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं जो uk के अंदर है। अब जो all over the world candidate इस वीडियो को देख रहे हैं या इंडिया के अंदर हमारे कैंडिडेट्स देख रहे हैं, तो आपने राइट को नो करना है, ठीक है। नो करेंगे तो उससे कंपनी को आपको पता चल जाएगा कि हाँ जी आप एलिजिबल जो है अकॉर्डिंग टू इमिग्रेशन राइट्स आपको वहाँ पर काम करने का नहीं है, तो जैसे ही आपका सीवी शॉर्टलिस्ट होता है, कंपनी को पता चलता है कि आप हमारे लिए सूटेबल कैंडिडेट हो, तो कंपनी आपको स्पॉन्सर करेगी, क्योंकि स्पॉन्सर उसी को करा जाता है जिसको वहाँ पर राइट्स नहीं होते। जिसको राइट्स होते हैं तो वो तो डायरेक्ट उनका कोई पासपोर्ट नहीं देखना, कुछ नहीं देखना, वो तो वहाँ पर काम कर सकता है डायरेक्ट, ठीक है। अगर किसी कंट्री से और स्पॉन्सर करना है तो वहाँ पर आपको राइट में नो करना पड़ेगा, और अगर आपसे वहाँ पर पूछा जाता है कि आपको स्पॉन्सर करना है तो आपने वहाँ पर उसको यस करना है कि आपको कंपनी वहाँ पर स्पॉन्सर करेगी, ठीक है। तो वहाँ वहाँ पर सीवी शॉर्टलिस्ट होने के बाद आपको स्पॉन्सरशिप दी भेजी जाती है, ठीक है। सीवी शॉर्टलिस्ट होने के बाद जैसे आपको आपका इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू में आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको स्पॉन्सरशिप करती है कंपनी, आपके कागज़ आते हैं, जितने भी आपको डॉक्यूमेंट्स आते हैं, तो यूके की जहाँ जहाँ इंडिया में एम्बेसी होती है तो वहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं अपने ऑफर लेटर के साथ, अपने पासपोर्ट के साथ। फिर वहाँ पर जो होता है आपको जो जो इंडिया के अंदर एम्बेसी होती है यूके की, आपको आपके पासपोर्ट के ऊपर लगा देती है कि आपका वीज़ा लग गया है, ठीक है। तो वीज़ा जैसे ही लग जाता है तो आप उस कंट्री में फ्लाई करके जा सकते हैं, यूके में जाएंगे, यूके में जाके वहाँ पर जाकर ज्वाइन करेंगे। तो इस तरह का आपका प्रोसेस रहता है। तो इस तरह की जो अपॉर्चुनिटी है इसे मिस मत करना। जो आउट ऑफ कंट्री अच्छे पैकेज के पास जाना चाहते हैं काम करने के लिए हमारे एक्सपीरियंस्ड इंजीनियर्स, तो ज़रूर इस वीडियो को पूरा फॉलोअप करके अप्लाई कर लें। अच्छी आपको वैकेंसी है। जगुआर लैंड रोवर घर की कंपनी मैंने इसलिए बोला क्योंकि हमारे टाटा ग्रुप का ये पार्ट है, जो कि बहुत बड़ा हमारे इंडिया के लिए एक टाटा ग्रुप है, उसने फॉरेन के अंदर रह के भी एक कंपनी को टेक ओवर किया और हमारे इंडियंस ही वहाँ पर तकरीबन उस कंपनी को संभाल रहे हैं। सो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ यहाँ पर आपको दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।